Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएँगे शाही पनीर मटर मसाला विद आटा नान, जिसमें ना अनियन है, ना गार्लिक है और ना ही जिंजर का इस्तेमाल मैंने किया है। तो आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं। इसके लिए हमें चाहिए 300 ग्राम पनीर, टमाटर, मटर और कुछ खड़े मसाले जैसे सूखी लाल मिर्च, दालचीनी, जीरा, तेज़पत्ता, इलायची, काली मिर्च, लौंग, कसूरी मेथी और सौंफ। एक पैन में करीबन दो टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे। ऑयल गर्म हो जाए उसके अंदर हम सारे खड़े मसाले डाल देंगे और इसे मीडियम फ्लेम में दो तीन मिनट के लिए इसे भून लेंगे। खड़े मसाले की जैसे ही खुशबू आने लग जाए, हम तीन मीडियम साइज़ के जो लाल टमाटर हमने काटे थे वो डाल देंगे। वन फोर टीस्पून नमक ताकि टमाटर आसानी से गल जाए। और इसमें आठ से दस काजू मैंने भिगो के रखा था पानी के अंदर पंद्रह मिनट के लिए, वो हम डाल देंगे। इससे सब्ज़ी का टेक्सचर और टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसे पाँच सात मिनट के लिए हम ढक के रख देंगे मीडियम फ्लेम पर। तब तक हम नान की तैयारी करते हैं। दो कप जितना मैंने आटा लिया है, आप चाहें तो मेजरमेंट के हिसाब से देखें तो 400 ग्राम जितना मैंने आटा लिया है। हाफ टी स्पून इसमें मैं नमक डाल दूँगी। एक टीस्पून चीनी और वन फोर टी स्पून जितना मैंने बेकिंग पाउडर लिया है और पिंच ऑफ सोडा मिलाकर इसमें डाल देंगे हम। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसके अंदर छः टेबलस्पून मैं दही डाल रही हूँ। मेजरमेंट अगर आप करेंगे तो आधा कप जितना आपको दही लेना है। दही खट्टा इस्तेमाल नहीं करना है आपको। इसे अपने हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक टीस्पून इसमें तेल डाल रही हूँ मैं। आप चाहें तो बटर या घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे धीरे धीरे इसमें पानी डाल के हम एक अच्छा सा सॉफ्ट डो बना लेंगे। इसे प्लेटफॉर्म के ऊपर ले लेंगे। तो थोड़ा सा एक टीस्पून जितना तेल डालकर हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए इसे मसल के अच्छे से इसे गूँथ लेंगे। थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल करेंगे। इस तरह से हम इसे मसल के अच्छे से गूँथ लेंगे। इससे आपकी नान बहुत ही सॉफ्ट बनेगी।
अब इस तरह से सॉफ्ट पार्ट को हम ऊपर रख लेंगे। और जिस बर्तन में हमने आटा गूँथा था उसी में हम रख के करीबन एक घंटे के लिए इसे ढक के रख देंगे। दो तीन ड्रॉप इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डाल देंगे ताकि ऊपर से थोड़ा सा कड़क ना हो जाए, इस तरह से, और एक घंटे के लिए इसे ढक के रख देंगे। अब हमने टमाटर और जो खड़े मसाले हमने भुने थे इसमें से तेज पत्ता और दालचीनी को निकाल देंगे और मिक्सर ग्राइंडर के जार में इसे डाल के हम इसका एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे। इसमें पानी ऐड नहीं करना है हमें। आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा टेक्सचर आ चुका है, इसका पेस्ट अच्छे से बन चुका है। अब एक पैन के अंदर दो टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। तेल गर्म हो जाए उसमें हम वन पिंच, छोटा पिंच जितनी हींग डालना है। अब इसके अंदर सारा पेस्ट डाल देंगे हम। एक टीस्पून चीनी। अब इसके अंदर हम सारे मसाले डाल देंगे, रूटीन मसाले। एक टीस्पून धनिया पाउडर, चुटकी भर हींग और एक टीस्पून चिली पाउडर। अब इसके अंदर दो टेबलस्पून हम दही डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में हम एक टीस्पून जितना किचन किंग मसाला डाल देंगे। मसाला डालने के बाद में इसके अंदर हम एक कटोरी जितना बॉईल मटर डाल देंगे। मैंने इसमें फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो फ्रेश मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हम एक टीस्पून बटर डाल देंगे। मैंने पनीर को उबलते पानी में पाँच मिनट के लिए बॉईल कर दिया था। इसके पीसेस करके हम इसके अंदर डाल देंगे। करीबन 300 ग्राम जितना मैंने पनीर लिया है, इसे डाल देंगे। बॉईल करने से पनीर बहुत सॉफ्ट हो जाता है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पाँच सात मिनट के लिए इसे ढक के रख देंगे। सात मिनट हो चुके हैं, देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा टेक्सचर और कलर आ चुका है। तैयार है हमारी सब्ज़ी। नान बना लेते हैं हम। आप देख सकते हैं कि आटा काफ़ी फूल गया है। इसे दो तीन मिनट के लिए फिर से एक बार गूँथ लेंगे।
एक मीडियम साइज़ का हम बॉल ले लेंगे और इसे अच्छे से राउंड शेप ले लेंगे। सॉफ्ट पार्ट को ऊपर रखेंगे इस तरह से। आप चाहे तो नान गोल शेप में या ओवल शेप में बना सकते हैं। थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल करेंगे। इस तरह से हम इसे बेल लेंगे। इसके किनारे पतली रखिए। अब अपनी साइज़ के हिसाब से इसे छोटा बड़ा बना सकते हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा हम पानी डालेंगे, अच्छे से इवनली स्प्रेड कर देंगे और इसके ऊपर धनिया पत्ती जो मैंने काट के रखी थी उसे लगा देंगे। हाथों से स्टिक कर देंगे। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हम कलौंजी डाल देंगे। दोबारा से इसे हाथों से स्टिक कर देंगे। थोड़ा सा और पानी ले लीजिए ताकि ये अच्छे से स्टिक हो जाए। अब इसकी उल्टी साइड में भी हम पानी लगा देंगे। इसकी सारी किनारों में सब जगह हम अच्छे से पानी इसको इवनली स्प्रेड कर देंगे। तवा मैंने ऑलरेडी गर्म करने के लिए रख दिया था। तवा गर्म है। सब जगह से पानी लगा देंगे और इसे बहुत ही केयरफुली आप तवे के ऊपर रख दीजिए। ध्यान से रखिएगा। जैसे ये बबल्स आने शुरू हो जाएं, हम तवा को उल्टा कर देंगे और इस तरह से चारों तरफ से इसे अच्छे से सेक लेंगे। फ्लेम मैंने मीडियम रखा है। फ्लेम को लो टू मीडियम में रखना है और सब जगह से इस तरह से हम अच्छे से इसको ब्राउन कलर आने तक इसे सेकना है। आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा कलर आ चुका है। अब इसे पलट के हम इसके उल्टी साइड भी हम इसे तवे पर सेक लेंगे। गैस पे हम शिफ्ट कर देंगे और इसे अब सेक लेंगे अच्छे से। इसके किनारे अच्छे से हम सेकेंगे।
आप देख सकते हैं कि तैयार हो गया है। इसके ऊपर आप घी या बटर कुछ भी अप्लाई कर सकते हैं जो आपके मनपसंद हो। मैं इसके ऊपर बटर लगा रही हूँ। तैयार है आपका आटा नान, जो बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी है। बहुत ही कम तेल में मैंने सब्ज़ी और नान को बनाया है। इंजॉय करिए अपने फैमिली के साथ में और कमेंट सेक्शन में आपको कैसा लगे ये ज़रूर बताइएगा। Thank you.